हे गाइस, कैसे हैं आप? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to factory data reset, how to full reset. So guys, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने इस डिवाइस को कैसे Fectory Data Reset कर पाएंगे, Full Reset कैसे कर पाएंगे। सो गाइस, वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको सेटिंग पे जाना है और सेटिंग पर जाने के बाद यहाँ पर आपको एडिशनल सेटिंग पे जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पर आपको मिल जाता है फैक्ट्री रीसेट। तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपको बैकअप लेना है तो यहाँ पर बैकअप एंड रिस्टोर पर क्लिक करना है। बट मैं यहाँ पर Fectory Data Reset करता हूँ। तो Fectory Data Reset पे जाना है तो यहाँ पर आपके accounts, contact number, photo, videos, apps, backup, SD card का डाटा सब कुछ यहाँ पर डिलीट हो जाता है। ओके, तो यहाँ पर इरेज ऑल डाटा पर जाना है, क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको अपना पैटर्न ड्रॉ कर देना है। तो मैंने पैटर्न ड्रॉ कर दिया है। इसके बाद यहाँ पर अगर आप यहाँ पर बैकअप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, बट मैं यहाँ पर बैकअप लेना नहीं चाहता हूँ। मैं यहाँ पर Fectory Data Reset करता हूँ। तो Fectory Data Reset पर मैंने क्लिक कर दिया है। अब यहाँ पर टेन सेकेंड का टाइम लगता है, यहाँ पर अटेंशन करता है, यहाँ पर सावधानी देता है, बताता है कि आपका सारा डाटा डिलीट हो जाता है। मेक श्योर कि आप यहाँ पर अभी भी कैंसिल करके बैकअप ले सकते हैं अपना। ओके, तो मैं यहाँ पर नेक्स्ट कर देता हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पर डाटा बैकअप नहीं लेना है। दोबारा से ये फिर से यहाँ पर आपको बताता है कि आप अपना सारा डाटा डिलीट करना चाहते हैं या फिर अभी भी यहाँ पर कैंसिल करके अभी भी आप यहाँ पर बैकअप ले सकते हैं। तो यहाँ से अब मैं ओके कर देता हूँ। तो ओके करने के बाद अब आपका फ़ोन ऑफ हो जाता है। तो हमारा फ़ोन ऑफ हो चुका है अब। तो अब ये सारा डाटा डिलीट हो जाएगा यहाँ से। तो अभी मेरा डाटा डिलीट हुआ नहीं है। तो अब यहाँ पर इसे खुलने में कुछ समय लग सकता है। तो यहाँ पर हम वेट कर लेते हैं इस फ़ोन को ऑन होने का। ओके, हमारा फ़ोन स्टार्ट हो चुका है और आपका सारा डाटा डिलीट होने के बाद यहाँ पर ये आपको फर्स्ट टाइम सेटअप कर लेना है। तो यहाँ पर हम अपना फर्स्ट टाइम सेटअप कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर इसे क्लिक करना है आपको। यहाँ पर आपको लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेनी है, यहाँ पर क्लिक कर देना है इसे। इसके बाद इंडिया सेलेक्ट करना है, इसे नेक्स्ट कर देना है और यहाँ से नेक्स्ट करने के बाद और यहाँ से इसे टिक करना है। टिक करने के बाद इसे नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ से इसे स्किप कर देना है और इसे नेक्स्ट कर देना है। ओके, नेक्स्ट करने के बाद इसे स्किप कर दे कर देना है और इसे स्किप करने के बाद यहाँ पर इसे एक्सेप्ट कर लेना है और एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ से आप फिंगरप्रिंट लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, बट मैं इसे स्किप कर देता हूँ। इसे नेक्स्ट कर देना है और दोबारा से नेक्स्ट करना है, एग्री कर देना है। एग्री करने के बाद यहाँ पर आपका ये क्लासिक ड्रॉर, यहाँ पर ऐप ड्रॉर, तो यहाँ पर ऐप ड्रॉर कर लेते हैं और इसे नेक्स्ट कर देते हैं और यहाँ से इसे कंप्लीट कर देते हैं। तो सेटअप हमारा कंप्लीट हो चुका है।
तो यहाँ से अब आपका कोई भी डाटा यहाँ पर नहीं बचेगा, कोई भी फ़ोटोज़ वीडियोज़ जो हैं वो हमारे सारे डिलीट हो चुके होंगे। तो अभी यहाँ पर यहाँ पर एप्लीकेशन लोड हो रहे हैं, तो यहाँ पर लोडिंग ऐप्स और इसे खुलने में एक दो मिनट का और टाइम लग सकता है। तो यहाँ पर अब हमारा फ़ोन स्टार्ट हो चुका है, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कुछ सेकंड का और टाइम लग रहा है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इस तरीके से, तो यहाँ पर हमारा फ़ोन स्टार्ट हो चुका है। ओके, तो यहाँ पर हमारे फ़ोटोज़ थे, तो यहाँ पर सारे फ़ोटोज़ डिलीट हो चुके हैं। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन को Fectory Data Reset कर पाएंगे। सो गाइज I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।